Hey guys welcome back to the channel super sonic आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कि कार एंथुसियास्ट होंगे और मैं भी उन्हीं में से एक हूँ जहाँ पर भी कार और बाइक्स के बारे में बात चलती है ना भाई मतलब हम वहाँ ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। फिर चाहे वो बात एक गाड़ी के खिलौने के लिए हो या फिर एक पूरी मूवी के लिए। अब आप में से भी काफी लोगों ने फास्ट एक्स तो देख ही ली होगी और फास्ट एंड फ्यूरियस एक ऐसी सीरीज है ना मतलब कार एंथुसियास्ट के लिए तो मतलब जन्नत है भाई। ऐसी ऐसी गाड़ियाँ उन मूवीज में दिखाई जाती हैं जो कि मतलब ड्रीम कार्स में भी से एक लिस्ट होती है हम लोगों की और मेरी तो बहुत ही ज़्यादा पसंदीदा है। मसल्स कार्स को तो मैं बहुत ही ज़्यादा पसंद करता हूँ। तब भाई जो ये सारी की सारी सीरीज है मतलब वन से लेकर के टेन पार्ट्स मैंने सारे के सारे देख रखे हैं। बट आज हम लोग बात करने वाले हैं टॉप फिफ्टीन कार्स जो कि आप लोगों को मूवी के अंदर शो की गई हैं। उनके बारे में हम लोग जानेंगे कि क्या क्या स्पेसिफिकेशन आती है, प्राइसेस और बाकी सारी चीजों के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Number one Dodge Charger Hellcat. अब स्टार्टिंग में आप लोगों ने मूवी में देखा होगा कि जो डोमिनिक टोरेटो रहते हैं वो इसी गाड़ी को सबसे पहले चलाते हैं, जो एक बड़ा सा बॉम्ब जो कि शहर में घूम रहा होता है उससे बचाने के लिए। इस कार के अगर कॉस्ट के बारे में बात करूँ तो 1.3 करोड़ रुपीस के आसपास में ये गाड़ी जो है वो कॉस्ट करती है और इसके अंदर भी काफी वेरिएंट्स आते हैं, तो वो डिपेंड करता है कि आप कौन सा वेरिएंट ले रहे हो। ये एक हाई परफॉर्मेंस मसल कार है जिसके अंदर आपको 6.2 लीटर का V8 engine देखने को मिलता है, जो कि 707 bhp का मैक्सिमम पावर 880 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जो है वो जनरेट करता है। तो भाई काफी ज्यादा जबरदस्त है और मसल कार तो मुझे डेफिनेटली पसंद है और पुराने जमाने वाली तो मतलब बेहद ही पसंद है भाई। अगर आज मेरे पास पैसा हो ना तो आज जाकर के खरीद लूं। आप में से कितने लोग मसल कार को पसंद करते हैं आप मुझे जरूर बताना। Next number two, Nissan 240Z। ये फर्स्ट टू सीटर कार है जो कि 240Z की आई थी, जिसको इंट्रोड्यूस करवाया गया था 1969 में जापान के अंदर। और इस गाड़ी को फेयर लेडी नाम से भी जाना जाता है। और इस गाड़ी को आप लोगों ने मूवी के एक सीन जहां पर रेस होता है, मतलब जो विलन और डोमिनिक टोरेटो रहते हैं उनके बीच में रेस होता है, तो दो और ओपोनेंट रहते हैं जो कि इस गाड़ी को चला रहे होते हैं। 2.4 लीटर का इंजन जो है इस गाड़ी के अंदर आता है, 151 bhp का मैक्सिमम पावर और 198 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जो है आप लोगों को ये जनरेट करके देती है। फोर स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन इस गाड़ी के अंदर आता है और ये गाड़ी रियर व्हील ड्राइव रहने वाली है। जीरो टू सिक्सटी एमपीएच जो है 7.8 सेकंड के अंदर कर देती है। और ये गाड़ी सिर्फ और सिर्फ इस मूवी के अंदर ही यूज नहीं गई, रियल लाइफ में आप लोगों को टोक्यो की पुलिस भी इस गाड़ी को यूज करते हुए देखने को मिलती है। रैली में काफी ज्यादा यूज हुई है और रेसेस में भी काफी ज्यादा यूज किया गया है इस गाड़ी का। Next number three, nineteen seventy Dodge Charger. जी हाँ दोस्तों, अगर मैं मसल कार के बारे में बात करूँ ना तो डोमिनिक टोरेटो जो गाड़ियां लेकर के आता है ना भाई, वो जबरदस्ती होती हैं, मतलब नेक्स्ट लेवल गाड़ियां रहती हैं और हर मूवी में वो मोस्टली डॉज चार्जर की ही गाड़ियों को ज्यादा यूज करते हैं। तो यहाँ पर भी ये है, ये जो गाड़ी रहती है ये एक सेकंड जनरेशन रहती है डॉज चार्जर 1968 वाली। अब देखो इस गाड़ी का एग्जैक्ट प्राइस तो मैं आप लोगों को बता नहीं सकता because ये गाड़ी का जो प्रोडक्शन है भाई वो डेफिनेटली कंपनी ने बंद कर दिया है, अब ये गाड़ी आती नहीं है। बट ये डिपेंड करता है कि अगर आप इस गाड़ी को खरीदना चाहते हो तो ये आप लोगों को कैसी कंडीशन में मिल रही है उसके हिसाब से इसकी प्राइसिंग जो रहती है। सपोज अगर आप लोग इंडिया के अंदर इस गाड़ी को एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना चाहते हो ना भाई, तो लगभग मुझको लगता है सत्तर अस्सी लाख रुपए तो आप लोगों के कहीं नहीं गए, क्योंकि ये गाड़ियां जैसे ओल्ड है, भले इनकी प्राइसेस पहले कम थी बट आज के टाइम में इतनी ज्यादा रेयर है कि भाई इनकी जो प्राइसेस है ना वो काफी ज्यादा हाई है। Next number four, classic Chevrolet Impala. जी हाँ दोस्तों, ये भी एक मसल कार है। पर्पल कलर की आप लोगों ने इंपाला को देखा होगा। ओरिजिनल ये गाड़ी जो है वो 1966 शेवरले इंपाला है, जिसके अंदर आपको 5359 सीसी का इंजन देखने को मिलता है, जो कि 275 bhp का पावर 481 न्यूटन मीटर तक का आप लोगों को टॉर्क जनरेट करके देता है।
और एस जैसा मैंने आप लोगों को बोला कि ये मसल कार है भाई, इनकी मतलब जितनी ये पुरानी होती जाती है ना, उनकी इतनी ही ज़्यादा कॉस्ट जो है वो बढ़ती चली जाती है। तो ये गाड़ी भी आप लोगों को कम से कम मुझे लगता है पचास, साठ, सत्तर लाख रुपए से कम में कहीं पे भी नहीं मिलने वाली। तो वो चीज़ आप लोग देख लेना। बाकी आप लोग किन लोगों को जानते हो जो इंडिया के अंदर भी भाई मतलब अमेरिकन मसल कार को चलाते हैं, आप मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताना, या फिर क्या आप लोगों ने अपने रियल लाइफ में देखी है या फिर नहीं देखी है। Next number five fast X में भाई एक और गाड़ी को जो है वो एड ऑन किया गया था, जो कि लैम्बोर्गिनी है। जी हाँ दोस्तों, गलाराडो का मॉडल जो है भाई उसको भी मतलब लोग बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं और ये गाड़ी भी काफी ज्यादा रेयर है। इस गाड़ी के कॉस्ट के बारे में बात करी जाए तो 2.31 करोड़ रुपीस के आसपास में ये गाड़ी अभी कॉस्ट करती है। मूवी में जो ये गाड़ी यूज होती है ये 2003 मॉडल की गलाराडो रहती है, जिसके अंदर 5.0 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड V10 engine जो लगा रहता है, जो कि आप लोगों के लिए 493 bhp का मैक्सिमम पावर जनरेट करता है और 510 न्यूटन मीटर तक का आप लोगों को टॉर्क देता है। भाई मतलब गोल्डन कलर की ये कार रहती है और काफी ज्यादा जबरदस्त लगती है। Next number six, 1971 Alfa Romeo 2000 GTV। जी हाँ दोस्तों, ये गाड़ी भी जो है यूज करी जाती है मूवी में, जो कि एक क्लासिक ऑरेंज कलर के अंदर आती है। और इस गाड़ी को मूवी में कौन चला रहा होता है आप मुझे उनका नाम कमेंट बॉक्स में बताना। अब यहाँ पर अगर मैं इस गाड़ी के प्राइस के बारे में बात करूँ तो अराउंड आपको कॉस्ट करेगी 85 से 90 लाख रुपीस के आसपास में, जो कि इंडिया की प्राइस बता रहा हूँ, एक्सपोर्ट ड्यूटी और बाकी सारी चीजें लगा करके ये गाड़ी इतना कॉस्ट कर जाएगी। इस गाड़ी के अंदर आपको natural aspirated inline four engine देखने को मिलता है, जो कि manually five speed gear box के साथ आता है। और आप में से कितने ऐसे लोग हैं जिन्हें मैनुअल गाड़ी चलाना काफी पसंद है, आप मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताना। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ स्टॉक अल्फा रोमियो के इंजन पावर के बारे में, तो ये आप लोगों को 121 bhp के आसपास का पावर, 186 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जो है वो जनरेट करके देती है। अब भाई यहाँ पर काफी चीजें डिपेंड करती है, क्योंकि आप अपनी गाड़ी के अंदर क्या क्या अपग्रेडेशन करा रहे हो उससे आप लोगों की गाड़ी की पावर की काफी ज्यादा इंक्रीज हो सकती है। कुछ लोग ब्रेकिंग इंक्रीज करवाते हैं, सस्पेंशन अच्छे डलवाते हैं, कुछ लोग इंजन भी स्वाइप करा देते हैं, तो वो सारी चीजें जो है वो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करती है। Next number seven, 1966 Ford Fairlane. इस गाड़ी को आप लोगों ने देखा होगा एक ब्रिज वाले सीन पे, जब जब डोमिनिक टोरेटो के बच्चे को लेकर के जो विलन है वो अपनी गाड़ी के अंदर भाग रहा होता है। इस गाड़ी के अंदर 4.7 लीटर का V8 engine देखने को मिलता है, जो कि 200 bhp का पावर और 383 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जो है वो जनरेट करता है, जो कि three speed manual overdrive gear box के साथ आती है। और ये गाड़ी रियल व्हील ड्राइव है। और ये गाड़ी सच बता रहा हूँ, उसका जो कलर है ना इतना ज़्यादा प्यारा लगता है ना भाई, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। Next number eight, 1967 Chevrolet E M Camaro. जी हाँ दोस्तों, ये गाड़ी तो मतलब एक ना नेक्स्ट लेवल ही थी, जिसको मूवी के अंदर चलाता है जॉन सीना यानी जेकब टोरेटो। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को मालूम होगा अगर आप लोगों ने मूवी देखी होगी, जो डोमिनिक टोरेटो का बेटा रहता है जेकब, उसको बचाने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से वो इस गाड़ी के अंदर भाग करके जा रहे होते हैं। और इस गाड़ी के अंदर कुछ अपग्रेडेशन किए होते हैं, लाइक इसके अंदर लगाया होता है रॉकेट लॉन्चर, जो कि दुश्मनों से बचाने के काम आता है। और काफी बार इस गाड़ी का जो है रॉकेट लॉन्चर यूज भी किया जाता है दुश्मनों से बचने के लिए लॉस एंजलिस ब्रिज के पास में। इस गाड़ी के अंदर 5.4 लीटर का V8 engine आता है, जो कि L30 engine के नाम से भी जाना जाता है। दो सौ इकहत्तर और चार सौ इक्यासी न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ आप लोगों को ये गाड़ी जो है वो मिल जाती है। उसी के साथ साथ एल सेवेंटी नाइन के अगर इंजन के साथ अगर आप जाते तो उसमें आप लोगों को तीन सौ बीस बी का पावर और चार सौ इक्यासी न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जो जनरेट करके दे देती है। अब मूवी के अंदर तो ये गाड़ी कुछ रॉकेट लॉन्चर के साथ दिखाई गई है, बट अगर आप लोग इसको रियल लाइफ में देखोगे तो बेसिकली ये कुछ गाड़ी इस टाइप की आप लोगों को देखने को मिलती है। Next number nine, two thousand nine McLaren Senna. जी हाँ दोस्तों, डेकर्ड सौ को तो आप सभी काफी अच्छे तरीके से जानते होंगे। मूवी के अंदर इनकी फाइट इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त रहती है और गाड़ियाँ तो एक नंबर की। जी हाँ दोस्तों, ये इस मूवी के अंदर चलाते हैं मैकलेरन की सेना। बेसिकली जो सेना है वो सिर्फ और सिर्फ 500 प्रोडक्शन ही किए गए हैं इस गाड़ी के। मैकलेरन सेना जो है वो one of the most expensive और रेयरेस्ट मैकलेरन है अभी तक की। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सेना के बारे में कि इसका नाम सेना कैसे पड़ा, जब एक रेसर जिसका नाम इसका नाम आयरटन सेना रहता है, जो कि इस गाड़ी को मॉडिफाई करता है एक सेवन ट्वेंटी एस मैकलेरन को लेकर के, उसके अंदर ट्विन टर्बो लगाता है, वी एट इंजन और भी बहुत सारी चीज़ें करता है, जिसका कोड जिसका कोड नंबर होता है M eight four zero T R. Basically इसको इस गाड़ी को कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बना देता है। ये गाड़ी जो पावर प्रोड्यूस करती है seven seventy eight B H P का और एट हंड्रेड न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जो है वो जनरेट करती है। 800 न्यूटन मीटर टॉर्क भाई मतलब कुछ ज़्यादा ही नेक्स्ट लेवल है। Next number ten, Porsche nine one one G T three R S. जी हाँ दोस्तों, इस गाड़ी को भी आप लोगों ने मूवी के अंदर ज़रूर देखा होगा। जब चार लोग रेस कर रहे होते हैं तब इस गाड़ी का हादसा जो है इसके अंदर बॉम्ब फिट कर दिया जाता है विलन के द्वारा और वो बॉम्ब फटता है तो गाड़ी का भी बुरा हाल हो जाता है। गाड़ी के कॉस्ट के बारे में बात करूँ तो three point twenty five crore rupees की ये गाड़ी जो है वो कॉस्ट करती है और इस गाड़ी के अंदर भाई काफ़ी ज़्यादा मतलब आफ्टर मार्केट काम भी हो रखा होगा। डेफिनेटली इसके अंदर इंजन की पावर इंक्रीज करने के लिए अलॉय व्हील्स और भी बहुत सारी ग्रीन कलर की ये कार रहती है जो कि बहुत ही ज़्यादा फैबुलस लगती है। 4.0 लीटर का आप लोगों को twin turbo six cylinder engine देखने को मिलता है जो कि 443 bhp का पावर, 430 न्यूटन मीटर का टॉर्क जो है वो जनरेट करके दिया जाता है। और पोर्शे को तो आप लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे, मतलब स्पोर्ट्स पे तो इनका पूरा फोकस रहता है बट लग्जरी भी इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लेवल की दी जाती है। Next number eleven, Dodge Charger S R T eight. इन गाड़ियों को तो आप लोगों ने मूवी के शुरुआती ही सीन में देख लिया होगा, जब फास्ट फाइव के अंदर ये लोग एक बैंक रॉबरी करते हैं, डोमिनिक टोरेटो और ब्राइन ओकॉर्नर जो कि एक पूरे के पूरे तिजोरी को ही मतलब पूरे शहर से उड़ा करके लेकर के चले जाते हैं। जब इन दोनों गाड़ियों को दिखाया जाता है तो ये भी जो है ये 2010 मॉडल की गाड़ियां रहती हैं और इन गाड़ी के कॉस्ट के बारे में मुझको नहीं मालूम क्योंकि अब ये प्रोडक्शन में नहीं है। Next number twelve, DeLorean Alpha five. जी हाँ दोस्तों, ये एक फुल्ली इलेक्ट्रिक कार है जो कि zero to sixty three point five second के अंदर अचीव कर लेती है। और इस मूवी के अंदर कुछ और भी गाड़ियाँ ऐसी हैं जो कि इलेक्ट्रिक दिखाई गई हैं। इसको अभी प्रोडक्शन में नहीं लेकर के आया गया। बेसिकली इसकी जो प्रोडक्शन है वो 2024 से स्टार्ट होने वाली है और काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। लुक वाइज आप लोगों को पूरी तरीके से समझ में आ जाएगी कि भाई फुल्ली इलेक्ट्रिक जो है ये कार रहने वाली है। Next number thirteen, Charger Daytona S R T E V. जी हाँ दोस्तों, आप सभी को मालूम है कि भाई मतलब आज के टाइम में भाई दिन पर दिन जितनी भी कंपनीज हैं वो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिक के अंदर जा रही है। लाइक हमर भी ईवी आप लोगों को देखने को मिलती है। तो यहाँ पर चार्जर भी जो है वो अब धीरे धीरे ईवी के अंदर शिफ्ट होती चली जा रही है। और अगर गाड़ी के कॉस्ट के बारे में बात करूँ तो लगभग आप लोगों को चालीस हज़ार से पचास हज़ार साठ हज़ार डॉलर के आसपास में इस गाड़ी कॉस्ट जो है वो करने वाली है। Next Lexus one S five hundred performance sport. जी हाँ दोस्तों, इस गाड़ी के कॉस्ट के बारे में बात करी जाए तो टू पॉइंट थर्टी करोड़ रुपीज़ के आसपास में इस गाड़ी की कॉस्ट आती है।
5.0 लीटर का V8 engine मिल जाता है, जो कि 472 bhp का पावर और 503 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जो है वो जनरेट करता है। और ये भी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। इसमें मूवी के अंदर ये फोर डोर शायद दिखाई गई है। नेक्स्ट और लास्ट नंबर 15 और ये गाड़ी मतलब पूरी तरीके से कस्टम मेड है। जी हाँ दोस्तों फ्लिप कार आप लोगों को मालूम होगा कि प्रीवियस भी कुछ मूवी सीरीज़ के अंदर आप लोगों को फ्लिप कार दिखाई जा चुकी है, जो कि फास्ट एंड फ्यूरियस में ही दिखाई गई थी। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इसके बारे में तो ये मतलब पूरी तरीके से कहीं पर भी काम नहीं करती। पिछली वाली मूवी में तो कहीं ना कहीं गाड़ी काफ़ी ज़्यादा यूज़ में आई थी। ये गाड़ी सिर्फ और सिर्फ एक जगह खड़ी रहती है, जब ये सारे के सारे दोस्त यार जब वो डेकर्ड शॉट से मिलने जाते हैं वहाँ पर। और यहाँ पर ये गाड़ी के बारे में बात करूँ तो कस्टम पूरी तरीके से है, जो कि सिक्स बाय सिक्स रहने वाली है और कस्टम बिल्ड करी गई है। We eight engine इस गाड़ी के अंदर लगाया गया है। कार्बन फाइबर आप लोगों को देखने को मिलता है। बड़ा सा आप लोगों को स्पॉइलर यहाँ पे देखने को मिलता है और आप लोगों को रियर में बहुत ही बड़े बड़े टायर्स देखने को मिलते हैं। तो यही था आज का वीडियो। I hope so आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। बाकी अगर आप लोगों को फास्ट एंड फ्यूरियस की बाकी सीरीज की गाड़ियों के बारे में भी जानना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों के लिए वीडियो जो है वो बना दूँ।